किसी के भी अंदर अगर वो अध्यक्ष है तो उसके अंदर मुख्यमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा होगी और इसमें कहीं कोई बुराई नहीं है। प्रश्न है कि क्या वो महत्वाकांक्षा की पूर्ति न होने के कारण वो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहा है। मूल बात ये आती है। सेंट्रल लीडरशिप ने अपना मत स्पष्ट कर दिया। आपको दोनों बार, एक बार पहले उप मुख्यमंत्री बनाया, वो तो आके दिल्ली में भी प्रयास किए थे 2017 में, वो मेरे सामने की घटना है, उन्होंने कोशिश की थी, सेंट्रल लीडरशिप ने उसको स्वीकार नहीं किया। और इस समय का सिचुएशन, keshav prasad maurya कोई भी अनुभवी आदमी, उनको पता है कि yogi adityanath इस समय हिंदुत्व के और हिंदुत्व अभिप्रेरित राष्ट्र चेतना है उसके इतना बड़ा व्यक्तित्व बन चुका है कि उसको हटाने का सेंट्रल लीडरशिप इस समय रिस्क नहीं ले सकता है और देश भी नहीं चाहेगा कि वो हटे। तो केवल यह है कि जो एक इंटरनल रिफॉर्म की बात होती है कि आपकी <coughs> कार्य प्रणाली है उसमें इंटरनल रिफॉर्म हो, इसलिए ये के, लेकिन उस विषय को ठीक से उठाना, जो हमारी समझ है उसकी बात करना, और हम लोग पत्रकार है उसका अलग अलग अर्थ लगा सकते हैं उसके बारे में।
नहीं, इनको एक, एक इनको भी एक काउंट मार दूं ना, मुझे तो कहा था बड़ी सद्भावना से बात करते हैं, वो जो कह रहे हैं उसमें सद्भावना नहीं दिख रही आपको है? वो, वो मानने को तैयार ही नहीं है कि, के, केशव जी कुछ और काम कर रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए एक एक लाइन की बात है, बहुत भयानक पावर स्ट्रगल है, बहुत भयानक, आप इसको किसी भी तरह से नकार नहीं सकते। केशव जी को लगता है कि वो संगठन के पुराने आदमी हैं, विश्व हिंदू परिषद के गोरक्षा समिति से यहाँ तक पहुंचे हैं, पिछड़ी जाति के सबसे बड़े नेता हैं वो भारतीय जनता पार्टी के। लेकिन एक बात तो समझना पड़ेगा, <coughs> अवधेश जी भी वो बात कह रहे हैं और ये बात सर्वविदित है, yogi adityanath आज की तारीख में सर्वमान्य नेता के तौर पर हैं। आप अगर ये कहेंगे कि पार्टी के भीतर क्या स्थिति है, कौन विधायक है, कौन सांसद है, कौन किससे मिल रहा है, तो आप सवाल खड़ा कर सकते हैं। लेकिन अगर लीडरशिप के तौर पर आप कहेंगे कौन एक व्यक्ति है उत्तर प्रदेश में, किसी से पूछ लीजिए तो किसका नाम ले। अब मैं बार बार जो कह रहा हूं, ये नहीं हो सकता कि एक keshav prasad maurya अलग पावर सेंटर के तौर पर लोगों से मिले। पांच नंबर मुख्यमंत्री का बंगला है, सात नंबर इनका बंगला है, अगले बगल है, वहां बैरिकेड लग जाता, समझ नहीं आता किसके यहाँ जा रहे हैं लोग। लेकिन मेरा ये मानना है ये बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद खराब स्थिति है।
एबनॉर्मल है ना, एबनॉर्मल है ना, बिल्कुल।
बिल्कुल एबनॉर्मल नहीं, खतरनाक है।
हम्म
खतरनाक है।
एबनॉर्मल तो आप थोड़ा सा डेंजरस है, और वो कितना डेंजरस
नहीं, लेकिन मेरा दो सवाल सौरभ जी, एक सवाल है मेरा।
भारतीय जनता पार्टी में ऐसा होता नहीं है।
है कि आप जरा सोचिए कि हर जिले में हर जगह अलग अलग लोग सोचेंगे कि अच्छा हम केशव जी के यहाँ चले जाएं कि हम योगी जी के यहाँ चले जाएं।
हाँ हाँ,
और मैं तो कह रहा हूं ये जिम्मेदारी मैं योगी आदित्यनाथ की मानता हूं, बिल्कुल मैं जिम्मेदारी yogi adityanath की मानूंगा।
और इनके यहां क्या बोलूंगा, उनके यहां क्या बोलूंगा,
वो राज्य के मुखिया हैं, उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने सारे कैबिनेट, जिलाध्यक्ष, संगठन सबको साथ लेकर चलें। ये बड़ी जिम्मेदारी है। और अगर कार्यकर्ता कहेगा कि सरकार में काम नहीं हो रहा है तो उसको भी एड्रेस करने की जिम्मेदारी उन्हीं की है।
उस, उसके ऊपर हम अभी हम डिटेल में बात करेंगे। आप कुछ ऐड कर रहे थे
नहीं, मैं केवल ऐड नहीं कर रहा, मैं केवल दो सवाल जानना चाहता हूँ क्योंकि दोनों विद्वान लोग बैठे हैं कि क्या योगी जी को हटाने हटा
नहीं, एक तो हम सामान्य लोगों के सवालों के जवाब नहीं देते हैं।
<laughs> फिर वही संकट होगा जो वहां हो रहा है।
अगर कोई विद्वान व्यक्ति सवाल पूछेगा,
तो मुद्दा यह है कि क्या केशव जी जो भी कर रहे हैं सद्भाव से संगठन के लिए तमाम चीजें, क्या केंद्रीय नेतृत्व को पता नहीं है या उनकी जानकारी में ये सब हो रहा है?
स्टेशन मास्टर,
स्टेशन मास्टर कौन है वो देख रहा है। और दूसरा सवाल, क्या योगी जी सर्वमान्य नेता हैं, सबको पॉपुलर है, वो सब अलग मुद्दा है, क्या केंद्रीय नेतृत्व में ये फैसला लेने की हिम्मत है या सोच रहा है कि वो योगी जी को बदल सकता है? ऐसा तो हो
इसका जवाब ये दोनों दे देंगे। पहले आप मुझे बस, क्योंकि आपने कहा स्टेशन मास्टर है कोई, तो आपके
जी
कौन?
कोई कोई कौन है वो आपके दिमाग में आया होगा ना?
नहीं, मुझे नहीं पता, मैं तो कह रहा हूं बिना स्टेशन मास्टर के गाड़ी जो है नहीं चलती, नहीं चल सकती।
ऐसे ऐसे नहीं चल सकती तो कौन है स्टेशन मास्टर?
अब कोई दिल्ली में ही बैठा होगा, लखनऊ के लिए गाड़ी जा रही है, ये अवधेश जी बता सकते हैं।
कौन दिल्ली में कौन? नहीं नहीं नहीं,
स्टेशन मास्टर बोल दो, रिंग
देखिए
आप दिल्ली में आप ज्यादा रहते हैं ना,
रिंग मास्टर बोल दो आप।
देखिए आप समझिए,
ये
सर आप
दर,
दिल्ली में ज्यादा रहते हैं।
स्टेशन मास्टर की ओर इशारा उन्होंने किया
दर्शक भी
हाँ, आप
और उसमें
दर्शक भी
बताएंगे।
जबकि मुझे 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 मालूम है कि ये जो ये जो बिना नहीं नहीं देखिए ऐसा है, स्टेशन मास्टर तो कोई होता है, लेकिन स्टेशन मास्टर की भूमिका क्या होगी वो नहीं पता है।
गाड़ी अपने आप चल रही है।
क्या वो चाहता है कोई भी सेंट्रल लीडरशिप, भाई दो लोग इस समय निर्णय करने वाले हैं, कोई चाहेगा कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में हमारे दो बड़े नेता लड़े, ऐसा तो नहीं हो सकता है ना। तो जाहिर है कि इस समय जैसे इन्होंने कहा ना, मैं इससे बिल्कुल सहमत हूं कि सभी परिपक्व नेता है, सबका दायित्व है कि ऐसे समय अगर कुछ मतभेद हैं उनको आपस में बैठ के दूर करना, कार्यकर्ताओं बल्कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होना चाहिए साथ में बैठकर, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होना चाहिए कि जो कुछ भी कमियां रह गई हैं संगठन और सत्ता के बीच उसको हम लोग दूर कर रहे हैं, सब कार्यकर्ता मन से काम करें, ये चीजें होनी चाहिए, उससे तो मैं सहमत हूं, लेकिन नहीं हो रही है।
हम्म। अरे इन्होंने इनका इनका एक सवाल और था, इनका एक सवाल और था कि क्या कोई है जो ये चाहता है कि योगी जी बदले जाएं?
देखिए कोई चाहता होगा उससे ऐसा होने वाला नहीं है इस समय।
लेकिन कोई चाहता है?
बहुत सारे आप, आप उत्तर प्रदेश पार्टी में ही बात करिए, आपको मिल जाएंगे लोग।
हम्म। अच्छा, छोटे लोग नहीं, बड़े बड़े लोग।
हाँ नहीं, बड़े लोगों में इस समय बहुत इस पर मंथन चल रहा है। इस समय उत्तर प्रदेश के परिवर्तन को लेके जहां तक मेरी जानकारी है, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में कोई विचार विमर्श नहीं है कि हमको वहां मुख्यमंत्री बदलना है।
उसे सर सौरभ सर एक लाइन जोड़ दूं?
सहमत सहमत सहमत
पूर्णता समझ। और देखिए अब अब ये जो
सर
तो समय समय चला गया। हाँ
कहानी
एक लाइन जोड़ देता हूं मैं
हाँ
कहानी कुर्सी की जो लोग देख रहे होंगे, विद्वान वो होता है जो सब कुछ बोले कुछ पता नहीं चले।
सर, एक लाइन जोड़ देता हूं मैं।
विजय विजय जी ने सब कहा,
हाँ, बस एक लाइन सर।
योगी जी कल मोदी जी से मिल रहे हैं,
हम लोग तो सब बोल रहे सब पता चल रहा है।
योगी जी कल मोदी जी से मिल रहे हैं।
योगी जी कल मोदी जी से मिल रहे हैं दिल्ली में,
हाँ हाँ
बिल्कुल मिल रहे हैं, कल मिल रहे हैं, हाँ।
कल उनकी बैठक होने वाली है, तो उसके बाद कई चीजें क्लियर होंगी। योगी जी अपना पक्ष रखेंगे, मोदी जी कहेंगे।
ठीक है
कल योगी और मोदी की जो मीटिंग होगी वो बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग होने जा रही है।
ठीक है,
कल वो नीति आयोग की बैठक है।
ठीक है, ठीक नहीं
लेकिन नेतृत्व परिवर्तन कहीं है नहीं
नहीं नहीं,
नहीं ठीक।
ये।
परिवर्तन कहीं नहीं होने वाला, ये सही है।
योगी जी योगी जी कल मोदी जी से मिलेंगे और आज या कल सुबह वो देख लेंगे समय। विजय जी स्टेशन मास्टर से बात कर लेंगे। <laughs>